शारदीय नवरात्रे शुरू हो रहे हैं और यही वो मौका है जहां से त्योहारों की छड़ी लगना शुरू हो जाती है। नवरात्रे, फिर करवा चौथ, फिर भाई दूज और फिर उसके बाद दिवाली और इस तरीके के। चलिए राजन से हम संपर्क साधने की कोशिश कर रहे हैं। राजन माता वैष्णो देवी दरबार में मौजूद हैं जम्मू में। और राजन, अगर आप मुझे सुन पा रहे हो, मैं आपको बिल्कुल साफ देख पा रही हूं, अगर आप तक मेरी आवाज पहुंच रही है राजन, तो शारदीय नवरात्रि शुरू होने वाले हैं और बड़ा पावन मौका होता है और यहीं से भारत में त्योहारों की भी शुरुआत मानी जाती है। नवरात्रि, फिर उसके बाद भाई दूज, फिर उसके बाद करवा चौथ, फिर दीपावली और इस तरीके के तमाम त्योहार यहाँ से शुरू हो जाते हैं। किस तरीके की तैयारियां नजर आ रही हैं, क्योंकि माता वैष्णो देवी में ये मौका बड़ा ही खास और बहुत खूबसूरत होता है। राजन।
बिल्कुल जासमीन, आपने कहा ये वाकई ही खास मौका होता है और इस वक्त News18 की टीम वैष्णो देवी भवन पे मौजूद है और आप, मैं अपने विजय बंटी से कहूंगा कि आपको दिखाएंगे किस तरह से इस भवन को सजाया गया है और जो श्रद्धालु हैं उनका अभी से तांता लगना शुरू हो गया है।
हम्म।
माता वैष्णो देवी में अब तक 70 लाख से ज्यादा श्रद्धालु दर्शन कर, कर चुके हैं इस साल और उम्मीद है कि जो ये 9 दिन जो नवरात्रे हैं इसमें यहाँ पे तिल रखने की भी जगह नहीं होती है, यानी कि काफी अच्छा, अच्छा खासा रश यहाँ पे देखने में आता है और ये भैरव घाटी के लिए भी यहीं से रास्ता जाता है। और सामने देखिए माता वैष्णो देवी का भवन, जहां पे हम अभी मौजूद हूं, इसी भवन पे माता वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए देश के कोनों कोनों से जो श्रद्धालु हैं वो मा-, माता वैष्णो देवी आते हैं। और अब तकरीबन जो है प्रतिवर्ष 1 करोड़ से ज्यादा श्रद्धालु माता वैष्णो देवी के दर्शनों के लिए आते हैं। हालांकि जब कोविड था तो रश कम था, यात्रा बंद थी, लेकिन अब पिछले 2 सालों से एक स-, जो, जो वक्त है उसमें काफी अच्छा खासा रश जो है वो माता वैष्णो देवी भवन में देखने में आता है। और जो प्रशासन है उसने भी अपनी तैयारी कर ली है। इस दफा खास जो है इंतजाम किए गए हैं और खास जो दिव्यांग लोग हैं उनके लिए फ्री पोनी और फ्री जो है जो बैटरी कार होती है उसकी व्यवस्था भी की गई है।
बिल्कुल।
और कई श्रद्धालु आप मैं देखूंगा यहीं से ये, ये अंतिम जगह है जहां से भवन में एंट्री होती है और यहीं से लाइन जो लगनी है, जो कतारें लगती हैं उसकी शुरुआत होती है।
हम्म, हम्म।
और जो ये सब भक्त हैं, श्रद्धालु हैं, ये अपनी वेट का जो है टर्न, टर्न का वेट करते हुए इनसे जानेंगे कहां से आए आप और आप, आप जो है कितनी अपने ये है श्रद्धालु, क्या बोलेंगे?
हम हरियाणा से आए हैं। हम पहली बार ही आए हैं यहाँ पे। मतलब हमारा कभी प्लान नहीं बना था, एकदम से माता रानी ने बुलाया, पता नहीं कैसे चमत्कार हुआ कि अगले दिन तत्काल में टिकट बुक हो गई और हम आ गए।
बहुत अच्छे से दर्शन हुए। जय माता दी।
आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अनाउंसमेंट भी की जा रही है, यदि किसी का कोई सामान खो गया है या भी किसी का अपना परिजन जो है उसे खो गया है, उसके लिए अनाउंसमेंट की जाती है।
हम्म।
और लोग जो हैं अभी से यहाँ पे लाइनों में लगना शुरू हो चुके हैं और ये लाइनें आने वाले दिनों में बहुत लंबी होने वाली हैं और यहाँ पे तांता भक्तों का जो है वो लगेगा नौ दिन।
बिल्कुल।
हालांकि पूरा प्रति पूरा साल ही यहाँ पे श्रद्धालुओं का तांता लगा रहता है, लेकिन जो नौ दिन होते हैं नवरात्रि के, उसमें खास रश जो है वहां इस भवन में, माता वैष्णो देवी भवन में दिखाई देता है।
हम्म। बिल्कुल।
और जो वैष्णो देवी दर्शन करके आते हैं फिर भैरव घाटी जाते हैं और भैरव घाटी जाने के लिए अब गंडोला राइड है उसकी भी शुरुआत यहाँ से हो चुकी है और गंडोला में यहीं से बैठकर जो है सब श्रद्धालु भैरव घाटी जाते हैं, क्योंकि ये माना जाता है कि जब माता वैष्णो देवी के दर्शनों के लिए आते हैं उसके बाद भैरव घाटी के भी दर्शन कर, श्रद्धालु करते हैं, जिससे उनकी जो भी मनोकामना होती है वो पूर्ण होती है।
बिल्कुल।
और ये आप देख सकते हैं कि अभी से जो भक्तों का तांता है, पंद्रह को पहला नवरात्रा है और अभी से जो भक्तों का
हम्म। बिल्कुल राजन, हम साफ देख पा रहे हैं कि अभी से भक्तों का तांता यहाँ पर लगना शुरू हो गया है और कई तरह की प्रक्रियाएं भी इस दौरान होती हैं राजन, क्योंकि जब ये नौ दिनों का समय होता है तो दूर दराज से श्रद्धालु यहाँ दर्शन करने पहुंचते हैं। चाहे आरएफआईडी कार्ड की बात की जाए, फिर श्राइन बोर्ड की तरफ से कई तरह की तैयारियां की जाती हैं ताकि भक्तों को यहाँ पर कोई असुविधा ना हो। उसके अलावा राजन, इस बार बड़ी बात यह हुई है कि 300 मीटर लंबा स्काई वॉक भी यहाँ पर उसका उद्घाटन राष्ट्रपति करके गई हैं, जो भी जो श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए खासतौर पर बनाया गया ताकि रास्तों पर जो भीड़ होती है, जो स्टैम्पेड की घटनाएं सामने आती रही हैं पूर्व में, उस तरह की घटनाओं से बचा जा सके। राजन।
बिल्कुल जासमीन, आपने सही कहा कि अब जो पिछले सालों के मुकाबले अब जो सुविधाएं हैं वो पहले से कहीं ज्यादा हो गई हैं।
हम्म।
चाहे चाहे हम ताराकोटी मार्ग की बात करते हैं जो साढ़े सात किलोमीटर है नीचे कटरा से, उसके साथ साथ जो स्काईवे बना है, यानी कि जो श्रद्धालुओं का कई दफा यहाँ इतना ज्यादा रश हो जाता है कि भगदड़ स्टैम्पेड होने का खतरा होता है, तो उनके लिए स्काई वॉक बनाया गया है ताकि जाने वाले जो श्रद्धालु हैं उनका अलग से रास्ता हो और जो आने वाले श्रद्धालु हैं उनका अलग से रास्ता हो। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो श्रद्धालु हैं ये जब आते हैं, क्योंकि एक दफा आपको याद होगा कि यहाँ पे स्टैम्पेड जब हो गया था तो कुछ नुकसान भी हुआ था, उसी को देखते हुए अब अब श्राइन बोर्ड ने कई ऐसे कदम उठाए हैं जिससे कि रश जो अगर ज्यादा से ज्यादा रश भी होगा तो यहाँ असुविधा ना हो श्रद्धालुओं को।
हम्म।
पीने के पानी की व्यवस्था हमने जगह जगह देखी, लंगर की व्यवस्था भी है जगह जगह पे, और यहाँ पे 24 आवर्स जो है बिजली की व्यवस्था रखी गई है। और यहाँ पे जो श्रद्धालुओं को असुविधा ना हो तो भोजनालय भी जो यहाँ पे खोले गए हैं।
जी।
अभी हाल ही में भवन में काफ़ी डेवलपमेंट हुई है, चाहे वो मनोकामना भवन है, कालका भवन है, कई ऐसे भवन है यहाँ पे जहाँ पे जो वीवीपी जो वीवीआईपीज हैं उनके भी रुकने की जो है व्यवस्था यहाँ पे की जाती है श्राइन बोर्ड की तरफ से।
हम्म
लेकिन जिस तरह का उम्मीद है, जिस तरह से एलजी मनोज सिन्हा ने भी कहा है कि दो करोड़ से ज़्यादा जो जो अभी सैलानी है वो जम्मू Kashmir आने वाले हैं और और हमें देखा है कि केवल एक करोड़ जो सैलानी जो श्रद्धालु है, क्योंकि पिलग्रिमेज टूरिज्म की जो बैकबोन है वो माता वैष्णो देवी का भवन है।
हम्म
ये मैं तो माता वैष्णो देवी में दर्शन करने के लिए देश के कोने कोने से जो लोग हैं वो आते हैं।
बिल्कुल
आप कहाँ से आए? क्या, क्या कितने लोग आए अब?
बिहार से। हम लोग आए हैं 140 लोग।
कितनी आस्था आप में है इस इस वक्त नवरात्रों में दर्शन करने की?
बहुत आस्था है माता में दर्शन करने का।
क्या जी तो देख, आप देख
माता को दर्शन करने।
बिल्कुल बिल्कुल राजन, एक बड़ा सवाल यहाँ पर यह भी है कि माता वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए लोग पहुंचते हैं, श्राइन बोर्ड की तरफ से तो तैयारियां यहाँ पर कर ही ली, कर ही गई, करी गई हैं और ख़ासतौर पर जो ये नवरात्र का मौका है इस दौरान ये दर्शन बेहद खास रहते हैं।
सकते हैं सब अपनी एक आस्था लेकर आए हैं, अपनी मनोकामना दिल में उनके होती है।
लेकिन इसके अलावा जो कटरा में चाहे जो उद्योगपति हैं या फिर जो व्यापारी हैं और उनकी तरफ से भी श्रद्धालुओं के लिए कई तरह के आयोजन किए जाते हैं और ख़ासतौर पर यहाँ पर जो पर्यटन से जुड़े हुए लोग हैं और रोजगार यहाँ पर लोगों का बढ़ता है, लोगों की आमदनी यहाँ पर इस दौरान बढ़ती है, वो भी कहीं ना कहीं एक जम्मू के लिए, कटरा की इकोनॉमी के लिए एक बूस्ट माना जाता है ये खासतौर पर ये नौ दिन।
जास्मिन, हालांकि आपकी जो मैं सुन नहीं पा रहा हूं आपका सवाल, क्योंकि यहाँ पे भजन भजन जो लगे हुए हैं उसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा है और श्रद्धालुओं का जो यहाँ पे जो जो यहाँ आवाज़ें हैं उससे, लेकिन जितना मैं समझ पाया हूँ मैं आपको बता दूं कि कटरा में भी जो है कई सुविधाएं जो है वो मुहैया करवाई गई है।
ठीक है, हम्म हम्म हम्म
जैसे मैंने ताराकोटी मार्ग की बात की है, पहले जो तेरह किलोमीटर का जो जो पहले मार्ग है, जो ट्रेडिशनल मार्ग सबसे पहले जिसकी शुरुआत हुई, उसके बाद जो है
बिल्कुल बिल्कुल राजन, अगर आप मुझे सुन पाए तो और अगर अपने वीडियो जर्नलिस्ट से आप ये कहें कि एक बार माता वैष्णो देवी भवन के दर्शन संभव हो तो ये हमारा सौभाग्य होगा News18 का कि माता वैष्णो देवी के भवन के दर्शन हम अपने दर्शकों को करवा सके। वीडियो जर्नलिस्ट से कहें जरा एक बार फुल फ्रेम पूरे वीडियोस दिखा दें।
बिल्कुल बिल्कुल जास्मिन, मैं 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 कोशिश करूंगा कि अपने विजय बंटी से कहूंगा कि वो भवन की, क, क, के दर्शन करवाएं। जो भी श्रद्धालु टीवी एटीन के News18 के माध्यम से जो है यहाँ भवन में माता वैष्णो देवी के दर्शन करने नहीं पहुंच सके हैं, उनको कम से कम घर बैठे हम ये माता रानी के दर्शन करवा पाएँ और ये बता पाएँ कि यहाँ पे किस तरह से माता रानी आप आप दर्शन कर सकते हैं।
बिल्कुल जी
News18 के माध्यम से आप दर्शन कर सकते हैं। ये सामने देखिए ये भवन है और यहीं पे माता रानी की वो जो पिंडियां हैं जिनके दर्शन करने के लिए जो है श्रद्धालु देश के कोने-कोने से आते हैं।
बिल्कुल
माता सरस्वती, माता लक्ष्मी, माता काली, सब तीनों देवियों के दर्शन करने के लिए श्रद्धालु जो है वो कोने-कोने से आते हैं।
बिल्कुल
वो सामने जब जो आप कालका भवन देख सकते हैं, इसी के साथ ही माता का भवन है। और यहाँ जो ये ट्रैक बनाया गया है, आप देख सकते हैं कि वो इस तरह से बनाया गया है कि जो श्रद्धालु हैं उनको जो है किसी तरह की परेशानी ना हो।
बिल्कुल राजन, यहाँ पर श्रद्धालुओं के लिए सुविधा चाक चौबंद है।
पहले यहाँ पे घोड़े पोनी वाले बहुत।
नवरात्र का पावन मौका शुरू होने को है और इसीलिए तैयारियां तेज कर।